हेलो गाइस, तो गाइस bigg boss के घर से किसका इविक्शन हुआ है, इविक्शन को लेकर के क्या बड़ी अपडेट निकल के आई है, चलिए मैं आप लोग को इस वीडियो में बताता हूं। उसके पहले आप लोग वीडियो को लाइक कर दो और चैनल को भी सब्सक्राइब कर लो, क्योंकि आप लोग वीडियो तो देखते हो लेकिन चैनल को सब्सक्राइब नहीं करते, तो, तो प्लीज सब्सक्राइब भी कर लो। दोस्तों कल bigg boss के घर में मुनव्वर फारूकी की एंट्री हुई थी और वहां पर ऐसा लग रहा था कि शायद मुनव्वर फारूकी किसी एक को इविक्शन करा करके वो उनको लेके जाएंगे, लेकिन वहां पर मुनव्वर फारूकी ने किसी का भी इविक्शन नहीं करवाया और बाद में वो bigg boss के घर से बाहर भी चले गए। फिर उसके बाद bigg boss के घर में तुषार कपूर और प्रियंका चाहर चौधरी की एंट्री हुई और ऐसा लग रहा था कि शायद वो मिड इविक्शन यानी कि आधी रात को इविक्शन वगैरह करवा सकते हैं, लेकिन बड़ी खबर यहाँ पे यही है कि इन दोनों ने भी किसी का भी इविक्शन नहीं कराया। ये अपनी मूवी का प्रमोशन करवाने के लिए आए थे, थोड़ा बहुत यहाँ पर टास्क वगैरह खेले थे इन्होंने सभी कंटेस्टेंट के साथ में, और उसके बाद फिर आधी रात को bigg boss के घर से बिना कोई इविक्शन करवाए ये बाहर भी चले गए। तो ऐसे में सवाल ये उठता है क्या bigg boss के घर में अभी तक कोई इविक्शन हुआ है या फिर नहीं हुआ है। तो यहाँ पर दोस्तों बड़ी अपडेट निकल के यही आ रही है कि bigg boss के घर में अभी भी कोई भी इविक्शन नहीं हुआ है। चार लोग नॉमिनेट हैं, जिसमें एक armaan malik, साई केतन, सना मकबूल और lovekesh kataria, ये चार लोग नॉमिनेट हैं। इनके लिए वोटिंग भी हो चुकी है और बस इन चारों में से किसी एक का या फिर दो का इविक्शन होना बाकी है। तो यहाँ पर bigg boss ने कल तो कोई इविक्शन नहीं किया, लेकिन आज bigg boss वाले इन चारों में से किसी एक को या फिर दो को इविक्ट कर देंगे, क्योंकि अब दो ही दिन बाकी, तीन दिन बाकी है bigg boss के फिनाले में। तो शायद आज बहुत चांसेस है कि आज bigg boss के घर से किसी दो को या फिर एक को इविक्ट कर दिया जाए। यहाँ पर वोटिंग की बात करें तो सबसे टॉप पर है armaan malik, फिर साई केतन राव, फिर सना मकबूल और लास्ट में lovekesh kataria हैं। तो यहाँ पर घर से बेघर होने के चांस साई केतन और armaan malik के सबसे ज्यादा हैं। बाकी bigg boss के घर में जैसे कोई इविक्शन होता है तो मैं आपको उसके बारे में वीडियो बना करके अपडेट दे दूंगा। बाकी आप लोग वीडियो को लाइक कर देना और चैनल को भी सब्सक्राइब कर लेना ऐसी और फास्ट अपडेट के लिए। और इन चारों में से आप लोगों ने किसको वोट दिया है bigg boss के घर से बेघर होने के लिए, आप लोग इस बारे में आप लोग की राय हमें कमेंट में जरूर बताइएगा। बाकी इस वीडियो में इतना ही, मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में।